और उसके बाद हमें ये बंदा दिखाया जाता है जो हेलमेट में होता है एंड ऐसे कार में ग्रेनेड फेंक के किसी को मार देता है। Now what I think कि ये जो बंदा है ये गांधी का बेटा है and he might be the villain of this film. अब अपनी इस थ्योरी को सपोर्ट करने के लिए एंड जैसा मैंने ऑलरेडी प्रेडिक्ट किया था, इस फिल्म में इंडीड हमें क्लोनिंग वाला कॉन्सेप्ट देखने को मिल सकता है, क्योंकि venkatprabhu ने साफ ये बात कही है कि इस फिल्म में साइंटिफिक एलिमेंट्स भी होंगे। तो मेरी जो थ्योरी है इसके ऊपर वो कुछ इस हिसाब से। तो इस साल आने वाली सारी मूवीज में जिस movie के trailer का मुझे सबसे ज्यादा इंतजार था वो आखिरकार आ गया, GOAT A K A the greatest of all time. And as I expected, trailer मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया। एक proper stylised action thriller with Thalapathy Vijay हमेशा की तरह अपने फुल फॉर्म में, and Venkat Prabhu definitely stays true to his words and gives full justice to the on screen presentation of the actor. बहुत सारे बढ़िया बढ़िया एक्शन सेट पीसेस हैं एंड इसी के साथ साथ I am putting my faith on Venkat Prabhu's writing because that man hardly disappoints. And हर बार की तरह इस बार I am also expecting that he has cooked. इससे पहले जो GOAT का ग्लिम्स आया था जिसको मैंने breakdown किया था, उसमें मैंने ऐसी बहुत सारी चीजें प्रिडिक्ट करी थी जो कि ये trailer कंफर्म कर देता है, लेकिन उसी के साथ साथ ऐसी बहुत सी चीजें हैं which turned out completely different. But the bottom line is कि मेरे अंदर जो भी एंटिसिपेशन है इस फिल्म के लिए वो ये trailer बरकरार रखता है and I am all in for the movie and I am bloody hyped and पांच सितंबर को मैं थिएटर पहुंच रहा हूं। बात रही डिटेल्स की तो काफी कुछ बात करने को है इस trailer के ऊपर। एक एक करके पूरे trailer का सीन बाय सीन breakdown करेंगे और बात करेंगे उन डिटेल्स पे जो मैंने नोटिस करी। तो शुरू करते हैं, स्टे ट्यून्ड। तो trailer शुरू होता है इस लोकेशन पे जो कि है सेंट्रल पार्क कनॉट प्लेस के आसपास लोकेटेड। अब सिंस इस movie में thalapathy vijay जो है वो रॉ के एक डिवीजन के लिए काम करते हैं, सो इट इज अंडरस्टैंडेबल क्योंकि रॉ का जो हेडक्वार्टर्स है वो दिल्ली में ही है। एंड फिर इस सीन में thalapathy vijay ऐसे बाइक को एक्सेलरेट कर रहे होते हैं एंड ये वही सेम चेस सीक्वेंस है जो रशिया में होगा, जो कि इससे पहले हमने GOAT के बर्थडे ग्लिम्स में देखा था। फिर उसके बाद से एक और चेस सीक्वेंस आता है जहां इस टैक्सी के पीछे ये बाकी गनमैन से भरी हुई कार्स अटैक कर रही हैं एंड ये जो टैक्सी का कलर है ऐसी टैक्सीज बैंकॉक में होती हैं। इवन हम नंबर प्लेट्स भी देख सकते हैं बैंकॉक के हैं। एंड ये जो लोकेशन है ये वही सेम लोकेशन है जहां पे चिन्ना चिन्ना सॉन्ग भी होता है जिसमें thalapathy vijay का कैरेक्टर गांधी अपनी फैमिली के साथ था। एंड यहाँ पर इस टैक्सी में भी गांधी है एंड नॉट जस्ट हिम, ध्यान से देखो तो हम उसकी वाइफ को भी देख सकते हैं पीछे। लेकिन यहाँ पे ये लोग गांधी के पीछे क्यों पड़े हैं ये मैं भी आगे बताऊंगा। फिर इस सीन में हम गांधी को ऐसे एक सर्वर रूम में फाइट करते हुए देख सकते हैं जहां he is on some kind of a mission. And यहाँ गौर करो कि गांधी जिन लोगों से यहाँ फाइट कर रहा है वो थाई पीपल हैं, यानी कि बैंकॉक में रहने वाले लोग। यानी कि ये जो मिशन है इसका ये बैंकॉक में चल रहा है एंड यहाँ इस सर्वर रूम से ये कोई डाटा चुराने आया है। एंड देन इस सीन में जहां ये ऐसे शीशे के साथ टॉम क्रूजिंग कर रहा है, ये वही सेम बिल्डिंग है जहां ये सर्वर रूम है। एंड देन काम पूरा होने के बाद वो ऐसे यहाँ पैराशूट से भाग भी रहा है। अब यहाँ बैंकॉक में ये मिशन पे आया है लेकिन साथ ही साथ अपनी फैमिली को भी लेके आया है, जो कि हम आगे trailer में Prashanth सर को कहते हुए सुन सकते हैं।
अरे तू पागल है क्या?
मिशन पर फैमिली को कौन ले जाता है? और वो भी बैंकॉक बीवी बच्चे समेत।
एंड जो ये लोग चेस कर रहे हैं गांधी को जान से मारने के लिए, माइट बी जो इसने यहाँ सर्वर रूम से डाटा चुराया है उसी की वजह से ये लोग इसके ऊपर हमला कर रहे हैं। बट फिर ऐसे डेंजरस मिशन में वो अपनी फैमिली को लेके आया ही क्यों? वेल, आगे समझाता हूँ। फिर हम इस सीन में देख सकते हैं कि Prashanth सर यहाँ कुछ एजेंट्स को ब्रीफ कर रहे हैं एंड यहाँ पर ये ऐसा एक टिपिकल ब्रीफिंग रूम है जो कि हम अक्सर हॉलीवुड spy मूवीज में देखते हैं। एंड trailer के शुरू से लेके इस सीन तक एक नरेशन चल रहा होता है जहाँ ये इन्हीं एजेंट्स को समझाता है उनके new असाइनमेंट के बारे में एंड उनके इस नए असाइनमेंट में उनको गाइड करने के लिए गांधी को चुना गया है जो कि करंट डेट में एक सीनियर ऑफिशियल है। एंड यहाँ Prashanth सर बताते हैं कि he has 68 successful international missions. Very obvious hint to the fact कि ये thalapathy vijay की 68th फिल्म है। उसके अलावा Gandhi is also a field agent and a spy. And यहाँ Prashanth सर कहते हैं that he is the goat of SATS. अब सैट्स जो है वो है स्पेशल एंटी टेररिज्म स्क्वाड जो कि आगे के सीन में हम यहाँ लिखा हुआ देख भी सकते हैं। एंड ये एक स्पेशल विंग होगी रॉ के अंदर जिसमें Gandhi is the best agent that they have. And since वो एक एक्सपीरियंस एजेंट है तो यहाँ सैट्स में जो नए एजेंट्स हैं, जो जूनियर्स हैं, उनको गाइड और लीड करने के लिए वो यहाँ पे आया है। और इतना ही नहीं, he is also some kind of high grade official जो कि यहाँ हम इस सीन में देख सकते हैं, जहाँ he is coming to Russia, जहाँ इंडिया के अगेंस्ट प्रोटेस्ट चल रहा है। एंड यहाँ पर वो इस इशू से मोस्ट प्रोबेबली डील करने आया है, वो भी रशिया में सिचुएटेड इंडियन एम्बेसी में, क्योंकि हम यहाँ गांधी जी की मूर्ति देख सकते हैं एंड एक्चुअल में जो इंडियन एम्बेसी मॉस्को में है वहाँ गांधी जी की मूर्ति है। यहाँ पर एक और इंटरेस्टिंग फ्रेमिंग डिटेल भी मैंने नोटिस करी। अब देखो, जैसा मैंने बताया कि यहाँ पर जो गांधी है वो इंडिया और रशिया के बीच में जो टेंशन है उनको रिजोल्व करने आया है, विच मीन्स कि he is here for peace and not for war. And ऐसे गांधी को गांधी जी की मूर्ति के साथ एक फ्रेम में रख के एक सिंबॉलिक वे में डायरेक्टर यहाँ दिखाना चाह रहा है ये गांधी भी गांधी जी की तरह पीस के लिए आया है। हैट्स ऑफ। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि कुछ सोल्जर्स ने ऐसे गांधी को किडनैप किया है एंड ये सीन जो है ये पूरा एक ट्रेन में है जहां से गांधी इन लोगों को मार के एस्केप करेगा, जैसा कि आगे हम कुछ एक्शन सेगमेंट्स में देख सकते हैं। अब देखो तो यहाँ जो ये ट्रेन है ये इस तरह से डेजर्ट वाले इलाके के बीच में चल रही है एंड टू माय नॉलेज ये जो ट्रैक है ये मैरी शानवा रेलवे ट्रैक है जो कि वेस्टर्न सहारा डेजर्ट के पास से होते हुए गुजरती है। फिर हम यहाँ पर यंगर Vijay को देख सकते हैं जो कि एक इंटरोगेशन रूम में है। यंगर Vijay जो कि गांधी का बेटा है एंड उसका लुक अलाइक है। अब इस सीन में गांधी की बीवी कहती है कि कैसे उसका पति उससे दूर रहता है, घर जल्दी नहीं आता एटसेट्रा। अब सिंस वो एक सीक्रेट एजेंट है तो उसके प्रोफेशन के बारे में उसकी वाइफ को डेफिनेटली नहीं पता होगा एंड इसी वजह से उसके अंदर ये एक शक बनता है। इवन उसको ये तक शक होता है कि गांधी का कहीं पे अफेयर चल रहा है एंड यही रीजन है कि गांधी बैंकॉक में मिशन होने के बाद भी अपनी फैमिली को अपने साथ लाता है ताकि उनके साथ टाइम स्पेंड कर सके और अपनी बीवी के साथ अपने रिलेशनशिप को रिकिंडल कर सके। एंड ये जो चिन्ना चिन्ना सॉन्ग है ये वही पूरा सीक्वेंस है जहां गांधी अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करेगा बैंकॉक में। फिर नेक्स्ट सीन में हम यहाँ देखते हैं कि ये आदमी गांधी पे गन तानता है। अब यहाँ देखो कि गांधी कैसे उसको डिसार्म करता है। व्हाट्स इंटरेस्टिंग कि यहाँ पर जो ये डिसार्म टेक्निक है ये बिल्कुल एक्यूरेट है और क्राव मागा नाम के एक इजरायली मार्शल आर्ट स्टाइल का ये हिस्सा है। So nice attention to detail on this one. और उसके बाद हमें ये बंदा दिखाया जाता है जो हेलमेट में होता है एंड ऐसे कार में ग्रेनेड फेंक के किसी को मार देता है। इवन आगे हमें सेम बंदे को गांधी से फाइट करते हुए भी देख सकते हैं। नाउ व्हाट आई थिंक कि ये जो बंदा है ये गांधी का बेटा है and he might be the villain of this film. अब अपनी इस थ्योरी को सपोर्ट करने के लिए मैं तुम्हारा ध्यान इस सीन पे डालना चाहूंगा एंड अगर तुम यहाँ पर ध्यान से इस बंदे की हेयर स्टाइल देखो तो वो बिल्कुल यंग Vijay की तरह है एंड यहाँ वो गांधी से फाइट भी कर रहा है। लेकिन वो विलन क्यों है और कैसे है और ये एंगल क्यों पॉसिबल है, इसको समझने के लिए थोड़ा सा आगे trailer में जाते हैं। तो नेक्स्ट सीन में हमें फिल्म के एक और विलन से इंट्रोड्यूस करवाया जाता है, played by Mike Mohan sir, जो कहते हैं कि जिस पेन और ड्रामा से मैं गुजरा हूँ गांधी भी वो एक्सपीरियंस करेगा। तो क्लियरली इस बंदे ने गांधी की वजह से कोई बहुत ही हैवी लॉस सफर किया है, क्या है ये तो नहीं पता, लेकिन अब उसको गांधी से बदला चाहिए। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि गांधी का बेटा उसे वार्न करने आता है कि वो खतरे में है एंड देन उनके ऊपर हमला भी हो जाता है। फिर आगे एक और सबप्लॉट भी आता है हमारे सामने कि चेन्नई में बॉम्ब प्लांट करने की प्लानिंग हो रही है एंड यहाँ हम इन लोगों को पानी में बॉम्ब के इक्विपमेंट्स फेंकते हुए देख सकते हैं। फिर उसके बाद हमारे सामने आता है एक बड़ा सरप्राइज, एक और यंग Vijay. इनफैक्ट यहाँ पर ये गांधी से ही बात कर रहा है। हाँ, ये वाला यंग Vijay और ये दोनों डिफरेंट हैं। सो आई थिंक ये जो तीसरा Vijay है ये एक clone है एंड जैसा मैंने ऑलरेडी प्रेडिक्ट किया था इस फिल्म में इंडीड हमें क्लोनिंग वाला कॉन्सेप्ट देखने को मिल सकता है, क्योंकि venkatprabhu ने साफ ये बात कही है कि इस फिल्म में साइंटिफिक एलिमेंट्स भी होंगे। अब जहां मैंने कहा कि ये वाला जो Vijay है ये फिल्म का विलन हो सकता है, तो मेरी जो थ्योरी है इसके ऊपर वो कुछ इस हिसाब से प्ले आउट कर सकती है कि जब बैंकॉक में गांधी और उसकी फैमिली पे हमला होगा तो उसमें गांधी अपनी प्रेग्नेंट बीवी और अपने बेटे को खो देगा, बट व्हाट आई थिंक कि उसका जो ये बेटा है वो सर्वाइव कर जाएगा एंड विलन के हाथ लग जाएगा, जो उसको ट्रेन करके एक डेडली असैसिन बनाएगा एंड देन उसको गांधी को मारने के लिए भेजेगा। क्योंकि फिल्म के एंड में जब यंग Vijay कहता है
Do you think you can stop me? Do you think you can stop me? No one can stop.
I think ये जो पर्टिकुलर डायलॉग है वो ये गांधी से कह रहा है। हो सकता है कि यहाँ वो अपने फादर की हेल्प करने का नाटक करे, उसे प्रोटेक्ट करने का नाटक करे ताकि उससे करीब आ सके एंड देन उसको असासिनेट कर सके, या फिर एंटायरली अलग सिनेरियो हो सकता है एंड ये जो हेलमेट वाला बंदा है ये वो clone हो एंड विलन यही हो एंड जो गांधी का बेटा है वो सच में अपने फादर की हेल्प करने आया हो। या फिर यहाँ पर जेमिनाई मैन वाला सीन भी हो सकता है कि जो माइक Mohan है उसने गांधी के बेटे के डीएनए से इस clone को रेडी किया होगा एंड ये उसका एक कंटिजेंसी प्लान होगा जस्ट इन केस अगर गांधी का बेटा अपने बाप को ना मार पाए या फिर इमोशनल हो जाए या फिर वो दोनों साथ हो जाएं तो वो अपने इस clone को उन दोनों को किल करने के लिए भेज दे। अब ये मैं इसलिए कह रहा हूं बिकॉज यहाँ पर ये सीन देखो जहां पे गांधी के पीछे उसका बेटा छुप रहा है एंड गांधी अपने ही लोगों के ऊपर गन तान रहा है। माइट भी पहले गांधी का बेटा उसे मारने के अटेम्प्ट करे लेकिन देन वो दोनों साथ में हो जाए, लेकिन उसके एजेंसी वाले उसको अरेस्ट करना चाहे जो कि यहाँ पर गांधी रेजिस्ट करेगा। इवन ये जो इंटरोगेशन रूम वाला सीन है तुम यहाँ पर देख सकते हो कि यंग वाले Vijay ने सेम कपड़े पहने हुए हैं, तो माइट भी यहाँ पर गांधी इनको इनके चंगुल से छुड़ा के ले जा रहा होगा। ये मेरी अपनी थ्योरीज हैं, सच भी हो सकती हैं, नहीं भी सच हो सकती हैं, द पॉसिबिलिटीज आर एंडलेस। फिर उसके बाद हम यहाँ पर स्टेडियम में एक एक्शन सीक्वेंस देखते हैं जहां इसी सीन के एक और पार्ट में हमें नजर आता है स्टेडियम के अंदर का, जहां यू कैन सी सीएसके पोस्टर्स, लोगों को सीएसके की जर्सी में, इवन धोनी का पोस्टर। तो जैसा कि बताया जा रहा था कि इस फिल्म में सीएसके प्लेयर्स का कैमियो हो सकता है, तो माइट भी ये वो पॉइंट हो जहां पर वो कैमियोज हो, माइट भी एमएस धोनी भी दिख जाए हमें। एंड अभी इससे पहले trailer में जहां चेन्नई में बॉम्ब प्लांट करने की बात हो रही थी, आई थिंक वो बॉम्ब इसी स्टेडियम में प्लांट किया जाएगा एंड उसी बॉम्ब ब्लास्ट को रोकने के लिए यहाँ पर गांधी आया है। एंड आगे एक डायलॉग आता है कि a lion is always a lion, which again is a reference to M S Dhoni. और फिर फाइनली trailer एंड होता है गांधी के साथ जहां वो मिशन इम्पॉसिबल की ट्यून बजाता है। tamil trailer में एंडिंग डिफरेंट है, वहां पर Vijay की फिल्म गिल्ली का एक रेफरेंस हमको दिया गया है। तो भाई यहाँ पे खत्म होता है GOAT के trailer का breakdown. बाकी अगर मुझसे कोई डिटेल मिस हो गई है तो उसे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर से बताना। और हाँ, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, और अगर पहली बार यहाँ पे आए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना ऐसी और वीडियोस के लिए। Till then, this is your pop culture and signing off. Will see you guys in the next video and thanks for watching.